जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत है success world M C Q channel पर। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बिहार मद्य निषेध सिपाही की परीक्षा सोलह अक्टूबर के लिए रुकमनी पब्लिकेशन बुक से जीके जीएस के पचास मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को लेकर आए हैं। तो जल्दी जल्दी से आप सभी लाइव में जुड़ जाइए। सभी को गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। तो चलिए आपका बिल्कुल भी टाइम बर्बाद ना करते हुए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के सेशन का पहला प्रश्न है, पंचवर्षीय योजना को अंतिम अनुमोदन कौन देता है? प्रधानमंत्री, वित्त मंत्री, योजना आयोग या फिर डी राष्ट्रीय विकास परिषद। आप लोगों को आंसर करने के लिए लाइव चैट का ऑप्शन दिया गया है, तो किसी भी प्रश्न का आंसर आता है तो लाइव चैट में अपना अपना आंसर जरूर करेंगे। तो देखिए, पंचवर्षीय योजना को अंतिम अनुमोदन कौन देता है? तो सही जवाब है राष्ट्रीय विकास परिषद। डी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। और राष्ट्रीय विकास परिषद के अध्यक्ष कौन होते हैं? तो प्रधानमंत्री होते हैं। नीति आयोग के भी अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं। दूसरा प्रश्न देखिए, भारत में अनुसूचित जातियों, जनजातियों और आंग्ल भारतीयों को विशेष प्रावधान शुरुआत में कब तक के लिए किया गया था? चलिए आंसर करते जाएंगे। तो देखिए, ये किया गया था उन्नीस सौ साठ। बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है, उन्नीस सौ साठ तक के लिए किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान की रचना के समय संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार कौन था? चलिए आंसर करते जाएंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो देखिए, इस प्रश्न का सही जवाब जो ये बच्चे लाइव चैट में सी ऑप्शन दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है B N Rao. Doctor Rajendra Prasad ये संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष बने थे। और संविधान सभा का अगर पूछे कि अस्थायी अध्यक्ष कौन बने थे तो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। ध्यान रखना है। डॉक्टर बी आर अंबेडकर ये प्रारूप समिति यानी कि ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष थे। प्रारूप समिति में टोटल सात सदस्य थे, जिसमें से डॉक्टर बी आर अंबेडकर अध्यक्ष थे। और देखिए, याद रखिए, जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा में क्या किया था? उद्देश्य प्रस्ताव को पेश किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, आगरा शहर की स्थापना किसने की? चलिए आंसर करते जाएंगे, बिल्कुल टॉप लेवल के प्रश्न है। आगरा शहर की स्थापना किसने की? तो सही जवाब जो ये बच्चे ए को दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है, सिकंदर लोदी ने आगरा शहर की स्थापना की थी। ध्यान रखना है। ऑप्शन बी में देखिए है इब्राहिम लोदी। इब्रा, इब्राहिम लोदी की मृत्यु कैसे होती है? तो पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर ने इब्राहिम लोदी को हराया था, इसी में इसकी मृत्यु होती है। पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में पानीपत का प्रथम युद्ध होता है। उसके बाद बाबर ने क्या किया था? मुगल वंश की नींव डाली थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन, महावीर ने जैन संघ की स्थापना कहाँ की थी? चलिए आंसर बताएंगे। महावीर ने जैन संघ की स्थापना कहाँ की थी? तो ये किया था पावापुरी में। सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। भगवान महावीर ये जैन धर्म के चौबीसवें और आखिरी तीर्थंकर थे। इनका जन्म कहाँ हुआ था? तो कुंडग्राम में हुआ था और मृत्यु पावापुरी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, तप्त तार आमीटर द्वारा मापन किया जाता है। केवल प्रत्यावर्ती धारा, केवल दिष्ट धारा या प्रत्यावर्ती एवं दिष्ट धारा दोनों। तो देखिए छः का राइट आंसर सी ऑप्शन हो जाएगा। तप्त तार जो है आमीटर, इसके द्वारा प्रत्यावर्ती एवं दिष्ट धारा दोनों का मापन किया जाता है। भिन्न भिन्न पदार्थों के अणुओं के बीच कार्यरत बल को क्या कहा जाता है? चलिए तो देखिए भिन्न भिन्न पदार्थों के अणुओं के बीच कार्यरत बल को आसंजक बल कहा जाता है। बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। निम्न में से कौन सा उपकरण लंबाई के मापन के लिए प्रयुक्त नहीं होता है? सोच समझ कर आंसर करना है। और देखिए अगर आप लोगों को सेशन थोड़ा भी पसंद आता है तो प्लीज़ सभी लोग सेशन को लाइक करें। तो देखिए निम्न में से कौन सा उपकरण लंबाई के मापन के लिए प्रयुक्त नहीं होता है? इसका सही जवाब है परमाणु घड़ी। बाकी बी सी डी जो ऑप्शन में दिया गया है ये लंबाई के मापन के लिए प्रयुक्त होता है। पोटास फिटकरी का जलीय विलयन होता है अम्लीय, क्षारीय, उदासीन या अनिश्चित। तो देखिए पोटास फिटकरी का जलीय विलयन ये अम्लीय होता है। फर्स्ट ऑप्शन सही जवाब है। निम्न में से किस वैज्ञानिक ने वर्ण लेखन की खोज की थी? चलिए आंसर करते जाएंगे। वर्ण लेखन, इसको इंग्लिश में क्रोमेटोग्राफी बोला जाता है। इसकी खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? तो ट्वेट ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक तेल या वसा में असंतृप्तता की मात्रा को मापा जाता है। चलिए आंसर बताएंगे किसके मान से मापा जाता है। तो देखिए ये मापा जाता है आयोडीन मान से। फर्स्ट ऑप्शन सही जवाब है। यौगिक जिसमें हाइड्रोजन की ऑक्सीकरण संख्या माइनस एक होती है वह क्या है? कौन सा यौगिक है? तो देखिए इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा धात्विक हाइड्राइड। धात्विक हाइड्राइड में हाइड्रोजन की ऑक्सीकरण संख्या माइनस एक होती है। डी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। सल्फर डाइऑक्साइड रंगीन वस्तुओं का विरंजन करती है किसके द्वारा?
फटाफट से आंसर करते जाएंगे। तो देखिए सल्फर डाइऑक्साइड जो है ये रंगीन वस्तुओं का अपचयन द्वारा विरंजन करती है। डी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। निम्नलिखित में कौन ऊर्ध्वपात नहीं है? कपूर, क्लोरीन, बेंजोइक अम्ल या नेफ्थलीन। तो देखिए इनमें से कौन ऊर्ध्वपात नहीं है? तो कपूर है, बेंजोइक अम्ल है, नेफ्थलीन है, ये जो है ऊर्ध्वपात है, लेकिन क्लोरीन ये ऊर्ध्वपात नहीं है। काले रंग का सल्फाइड क्या है? चलिए आंसर करते जाएंगे, किसको काले रंग का सल्फाइड बोला जाता है? तो देखिए B I two S three को काले रंग का सल्फाइड बोला जाता है। डी ऑप्शन सही जवाब है। निम्न में से कौन जल में अघुलनशील है? फटाफट से आप सभी आंसर करते जाएंगे और आप लोग डेली सेशन को अटेंड कीजिए। अब आपके पास बिल्कुल भी टाइम नहीं बचा हुआ है, मात्र दो दिन का टाइम आपके पास है। तो देखिए कौन जल में अघुलनशील है? तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा P B S O four जो है ये जल में अघुलनशील होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाथी पांव नामक रोग का वाहक क्या है? चलिए आंसर करेंगे। ये तो पता है कि ये मच्छर के कारण होता है। कौन सा मच्छर? तो याद रखिए संक्रमित क्यूलेक्स मच्छर द्वारा ये वाहक है हाथी पांव नामक रोग का। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्रीन ग्रंथि निम्न में किसका उत्सर्जी अंग है? फटाफट से आंसर करते जाएंगे। तो देखिए ग्रीन ग्रंथि किसका उत्सर्जी अंग है? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी क्रस्टेशिया का ये उत्सर्जी अंग है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ल्यूकेमिया एक प्रकार का कैंसर है जिसमें असाधारण बढ़ोतरी होती है, किसकी संख्या में? चलिए आंसर करते जाएंगे, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो देखिए ल्यूकेमिया एक प्रकार का कैंसर है, आपको ध्यान रखना है। इसमें असाधारण बढ़ोतरी होती है किसकी संख्या में? तो डब्ल्यू बी सी यानी कि श्वेत रक्त कोशिकाओं की संख्या में इसमें असाधारण बढ़ोतरी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंसुलिन में कौन सी धातु मौजूद होती है? चलिए तो याद रखिए ये प्रश्न आपसे पूछ सकता है एग्जाम में कि इंसुलिन में कौन सी धातु मौजूद होती है? तो जिंक यानी कि जस्ता, सी ऑप्शन सही जवाब है। इंसुलिन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो मधुमेह रोग होता है। और यहाँ से एक प्रश्न बन रहा है कि विश्व मधुमेह दिवस कब मनाया जाता है? तो यह प्रत्येक वर्ष चौदह नवंबर को मनाया जाता है। तंबाकू निषेध दिवस इकतीस मई को। आपको यहाँ से दोनों प्रश्नों को याद रखना है। और इंसुलिन कहाँ से स्रावित होता है? तो ये अग्नाशय से स्रावित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जीव विज्ञान की शाखा जिसके अंतर्गत पक्षियों का अध्ययन होता है क्या है?
चलिए तो देखिए पक्षियों का अध्ययन से कौन संबंधित है? तो ये ऑर्निथोलॉजी है, इसके अंतर्गत पक्षियों का अध्ययन किया जाता है। ग्लाइकोलाइसिस का अंतिम उत्पाद क्या है? चलिए आंसर बताएंगे, ग्लाइकोलाइसिस का अंतिम उत्पाद क्या है? तो देखिए इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा? बाईस का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, पायरुविक अम्ल है। फर्स्ट ऑप्शन जो ही बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। भारत के पड़ोस में घोड़े की नाल जैसे आकार वाले मूंगे का द्वीप समूह कौन सा है? अंडमान निकोबार द्वीप समूह है, मालद्वीप है, लक्षद्वीप है या श्रीलंका है? है अठारह सौ तिरपन में लॉर्ड डलहौजी ने जो पहली टेलीग्राफ लाइन शुरू की वह किस किस के बीच थी? फटाफट से आंसर करते जाएंगे। चलिए तो देखिए इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा कोलकाता और आगरा के बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कहाँ आयोजित हुआ था? चलिए आंसर बताएंगे। तो देखिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन जो है ये आयोजित हुआ था बम्बई में, अभी इसका नाम मुंबई हो गया है। सी ऑप्शन जो भी बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पचासी को ए ओ ह्यूम के द्वारा किया गया था और इसके प्रथम अध्यक्ष कौन बने थे? तो डब्ल्यू सी बनर्जी, जिसको व्योमेश चंद्र बनर्जी बोला जाता है, ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष बने थे। प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? तो बदरुद्दीन तैयब जी थे। प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष कौन थे? तो जॉर्ज यूले, याद रखना है जॉर्ज यूले, ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वामी दयानंद सरस्वती ने प्रथम आर्य समाज अठारह सौ पचहत्तर में कहाँ स्थापित की थी? चलिए आंसर करेंगे। आपको ध्यान रखना है कि आर्य समाज की स्थापना किसने किया था? तो स्वामी दयानंद सरस्वती ने। कब? तो अठारह सौ पचहत्तर में। कहाँ पर किया था? तो बम्बई में। फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। दयानंद सरस्वती का असली नाम क्या था? तो मूल शंकर पूछा जाता है एग्जाम में, याद रखना है मूल शंकर ये स्वामी दयानंद सरस्वती का असली नाम था। वेदों की ओर लौटो ये नारा किसने दिया था? तो स्वामी दयानंद सरस्वती ने ही दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, शासन की संघीय प्रणाली इस अधिनियम के अंतर्गत स्थापित की गई थी।
फटाफट से आंसर करते जाएंगे। तो देखिए, शासन की संघीय प्रणाली जो है ये किस अधिनियम के अंतर्गत स्थापित की गई थी? तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट उन्नीस सौ पैंतीस के तहत। बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। गुरु गोविंद सिंह द्वारा खालसा पंथ की स्थापना कब की गई थी? चलिए तो देखिए, गुरु गोविंद सिंह द्वारा खालसा पंथ की स्थापना सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में की गई थी। गुरु गोविंद सिंह ये सिखों के दसवें गुरु थे। इनका जन्म पटना में बाईस दिसंबर सोलह सौ छियासठ ईस्वी को हुआ था। सिखों के प्रथम गुरु कौन थे? तो गुरु नानक देव थे, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कांग्रेस ने किस तिथि को पूर्ण स्वतंत्रता दिवस मनाया? और अभी तक जिसने लाइक नहीं किया है फटाफट से सभी लोग लाइक करें, शेयर करें। तो कांग्रेस ने किस तिथि को पूर्ण स्वतंत्रता दिवस मनाया था? इस प्रश्न का सही जवाब है छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ तीस को। इस तिथि को कांग्रेस ने पूर्ण स्वतंत्रता दिवस मनाया था। भारतीय वन अधिनियम कब पारित हुआ था? चलिए तो देखिए, भारतीय वन अधिनियम ये पारित हुआ था अठारह सौ पैंसठ में। बी ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी द्वारा सौर ऊर्जा प्राप्त करने की विधि कौन सी है? चालन है, विकिरण है, संवहन है या अपवर्तन है? तो देखिए, पृथ्वी द्वारा सौर ऊर्जा प्राप्त करने की विधि कौन सी है? तो ये विकिरण है। बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। चक्रवात निम्नलिखित में से किस कारण से आता है? बिल्कुल टॉप लेवल के प्रश्न है और ऐसे ही प्रश्न आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। चक्रवात निम्नलिखित में से किस कारण से आता है? तो ये निम्न दाब के कारण आता है, इसको ध्यान रखिए, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में निम्नलिखित में से वह कौन सा वन्य जंतु अभ्यारण्य है जहां गेंडों के संरक्षण की परियोजना चल रही है? चलिए आंसर करते जाएंगे। तो ये कौन सा है? ये काजीरंगा है। सी ऑप्शन सही जवाब है। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान ये किस राज्य में है? तो ये असम में है, ध्यान रखना है। पेरियार किस राज्य में है? तो पेरियार अभ्यारण्य केरल में है। आप लोग कमेंट करके बताएंगे कि बांदीपुर ये जो अभ्यारण्य है ये किस राज्य में है। देखिए, जो आपसे प्रश्न पूछते हैं उसका आंसर आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में देने का प्रयास जरूर करें। भाखड़ा नांगल बांध निम्नलिखित में से किस नदी पर बना हुआ है?
चलिए आंसर बताएंगे। तो देखिए भाखड़ा नांगल बांध जो है ये किस नदी पर बना हुआ है? इसका सही जवाब है ये सतलज नदी पर बना हुआ है। किस राज्य में है? तो ये हिमाचल प्रदेश में है भाखड़ा नांगल बांध। अगर आपसे पूछे कि भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा है तो ये हीराकुंड बांध है। ये भारत का सबसे लंबा बांध है। किस राज्य में है? तो ये उड़ीसा राज्य में है। किस नदी पर है? तो महानदी पर है। और भारत का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? तो आप सभी जानते हैं ये टिहरी बांध है। किस नदी पर है? तो भागीरथी नदी पर है और उत्तराखंड राज्य में है। सन उन्नीस सौ पाँच के बंगाल विभाजन के समय वायसराय कौन था? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके एग्जाम के लिए। चलिए आंसर बताएंगे। तो देखिए बंगाल विभाजन कब हुआ था? उन्नीस सौ पाँच में हुआ था। उस समय वायसराय कौन था? तो याद रखना इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए लॉर्ड कर्जन था। हर्ष का राजकवि कौन था? चलिए तो देखिए हर्ष यानी कि हर्षवर्धन का राजकवि कौन था? तो बाणभट्ट था। सी ऑप्शन जो भी बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। बाणभट्ट ने हर्षचरित्र की रचना की है। ध्यान रखना है, संस्कृत में आपसे पूछ सकता है कि हर्षचरित्र किसके द्वारा लिखा गया है, तो बाणभट्ट के द्वारा लिखा गया है। पंचतंत्र किनकी रचना है? थोड़ा सा आप लोग कमेंट करके बताएंगे पंचतंत्र किनकी रचना है। संत कबीर के गुरु कौन थे? चलिए आंसर करते जाएंगे। और देखिए आपको जितने भी एक्स्ट्रा फैक्ट बताते हैं अगर आप लोगों को नहीं पता है तो आप लोग नोट डाउन कर लीजिए, आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। तो संत कबीर के गुरु कौन थे? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, सॉरी ऑप्शन बी हो जाएगा, रामानंद जो है ये संत कबीर के क्या थे? गुरु थे, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कितने याम्योत्तर के साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा निर्धारित की जाती है? चलिए तो देखिए ये किया जाता है, याद रखना है, ऑप्शन डी हो जाएगा, एक सौ अस्सी डिग्री के साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा निर्धारित की जाती है। यह किसने कहा है कि मानव प्राकृतिक रूप से एक राजनीतिक प्राणी है? ये स्टेटमेंट आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। इस तरह के एक प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो ये किसने कहा है कि मानव प्राकृतिक रूप से एक राजनीतिक प्राणी है? तो ये कहा है अरस्तु ने। बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है, ध्यान रखना है। चलिए आगे देखते हैं। भारत में वैध प्रभुसत्ता निहित है, किसमें निहित है?
चलिए तो देखिए, भारत में वैध प्रभुसत्ता निहित है संविधान में। डी ऑप्शन जो भी बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है, ध्यान रखना है। और फ्रेंड्स, सेशन के एंड में आप लोग अपना अपना स्कोर जरूर देंगे कि आप लोगों ने कितने प्रश्नों के सही सही जवाब दिए हैं, ध्यान रखना है। राज्यसभा के एक तिहाई सदस्यों के निवृत्त होने की अवधि क्या है? चलिए, आपको ये भी ध्यान रखना है कि राज्यसभा में जो सदस्य होते हैं एक तिहाई निवृत्त होते हैं, कितनी अवधि में? तो इसका सही जवाब है प्रत्येक दो वर्ष में। बी ऑप्शन जो भी बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? छः वर्ष का होता है। और राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम उम्र सीमा तीस वर्ष होना चाहिए, याद रखना है। बात करें लोकसभा, तो लोकसभा के सदस्यों का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है और इसके सदस्य बनने के लिए न्यूनतम उम्र सीमा जो है ये पच्चीस वर्ष रखी गई है, ध्यान रखना है। राज्यपाल राष्ट्रपति के लिए पैंतीस वर्ष है। प्राथमिक क्षेत्र का तात्पर्य क्या है? चलिए, प्राथमिक क्षेत्र का संबंध किससे है? उद्योग से, व्यापार से, कृषि से या बैंक से है? तो प्राथमिक क्षेत्र का जो तात्पर्य है ये आपका कृषि से है। सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है, ध्यान रखना है। इनमें से कौन सी फसल सूखा सहिष्णु फसल है? चलिए आंसर करते जाएंगे और जिसने अभी तक लाइक नहीं किया है प्लीज़ सभी लोग लाइक करें। इनमें से कौन सी फसल सूखा सहिष्णु फसल है? तो ये बाजरा है। भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई थी? चलिए दोस्तों आंसर बताएंगे। तो देखिए, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस को हुई थी। तो सही जवाब है सी ऑप्शन उन्नीस सौ पैंतीस। इसका उस समय हेडक्वार्टर कहाँ था जिस समय स्थापना हुई थी? तो कोलकाता में था। वर्तमान समय में इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो मुंबई में है, ध्यान रखना है। और वर्तमान समय में इसके गवर्नर कौन है? तो शक्तिकांत दास अभी वर्तमान समय में आर बी आई के गवर्नर है, पच्चीसवें नंबर के ये गवर्नर है, ध्यान रखना है। और आर बी आई का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? तो एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को इसका राष्ट्रीयकरण हुआ था। लखनऊ समझौता किस वर्ष हुआ था? चलिए आंसर बताएंगे। तो देखिए, लखनऊ समझौता जो है ये उन्नीस सौ सोलह में हुआ था। प्रसिद्ध दिलवाड़ा मंदिर स्थित है। फटाफट से आंसर बताएंगे। प्रसिद्ध दिलवाड़ा मंदिर कहाँ स्थित है? तो देखिए ये राजस्थान में है। सी ऑप्शन सही जवाब है, राजस्थान में प्रसिद्ध दिलवाड़ा मंदिर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हॉकी इंडिया के अध्यक्ष कौन है?
चलिए तो देखिए हॉकी इंडिया के अध्यक्ष कौन है? तो ज्ञानेंद्रो निगोम्बम है। सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। हॉकी का जादूगर किसे बोलते हैं? तो मेजर ध्यानचंद को हॉकी का जादूगर कहा जाता है। उन्नीस सौ पैंतालीस में यू एन ओ के गठन के समय इसके सदस्य देशों की संख्या कितनी थी? चलिए तो देखिए यू एन ओ की स्थापना की बात करें तो इसकी स्थापना कब होती है? तो उन्नीस सौ पैंतालीस में, और उस समय इसके सदस्य देशों की संख्या कितनी थी? तो याद रखना है, इस प्रश्न का सही जवाब है इक्यावन थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मौसम शब्द मानसून के अर्थ में इनमें से किस भाषा से संबंधित है? चलिए तो ये किस भाषा से लिया गया है? तो ये लिया गया है अरबी से। बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। आज के सेशन का लास्ट प्रश्न है, इनमें से किसे खान ए खाना की उपाधि से सम्मानित किया गया था? तो किसे सम्मानित किया गया था? तो बैरम खां को। फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है, ध्यान रखना है। तो फ्रेंड्स आज के सेशन में हम लोगों ने इस रुकमणी पब्लिकेशन बुक से पचास मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को कवर किया। तो आप लोग एग्जाम देने से पहले सभी प्रश्नों को अच्छे से कवर कर लीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद।